14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को जन्मे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय इतिहास के एक असाधारण व्यक्ति थे। सामाजिक न्याय के एक चैंपियन, उन्होंने अपना जीवन भेदभाव के खिलाफ लड़ने और भारत में हाशिए के समुदायों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया। एक अछूत से भारतीय संविधान के निर्माता बनने तक की उनकी उल्लेखनीय यात्रा लाखों लोगों के लिए प्रेरणा है। एक नीची जाति के महार परिवार में जन्मे अंबेडकर ने पहली बार उस दमनकारी जाति व्यवस्था का अनुभव किया जिसने भारतीय समाज को त्रस्त कर दिया था। अपार बाधाओं का सामना करने के बावजूद उन्होंने अपनी शिक्षा को दृढ़ संकल्प के साथ आगे बढ़ाया, कई डिग्रियाँ अर्जित की और उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले पहले दलितों में से एक बन गए। अपने पूरे जीवन में अंबेडकर ने सामाजिक अन्याय और असमानताओं को मिटाने के लिए अथक प्रयास किया। उन्होंने शिक्षा, रोजगार और राजनीतिक प्रतिनिधित्व तक समान पहुंच की वकालत करते हुए दलितों, महिलाओं और अन्य वंचित समुदायों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी। उनके प्रयासों से बहुजन समाज पार्टी का गठन हुआ, जिसका उद्देश्य उत्पीड़ितों को सशक्त बनाना और उच्च जातियों के आधिपत्य को चुनौती देना था। भारतीय संविधान का मसौदा तैयार करने में अंबेडकर की महत्वपूर्ण भूमिका को बड़ा चढ़ाकर पेश नहीं किया जा सकता है। मसौदा समिति के अध्यक्ष के रूप में उन्होंने आधुनिक भारत की नींव रखने वाले सिद्धांतों और कानूनों को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। एक समावेशी और समतावादी समाज के लिए उनका दृष्टिकोण संविधान में परिलक्षित होता है, जो मौलिक अधिकारों, समानता और सामाजिक न्याय को स्थापित करता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बायोपिक में उनकी उल्लेखनीय जीवन यात्रा को उजागर किया जाएगा, जिसमें उनके सामने आने वाली चुनौतियों और उनके द्वारा प्रदर्शित लचीलेपन पर प्रकाश डाला जाएगा। यह उनके शुरुआती संघर्षों, शिक्षा के प्रति उनके अथक प्रयास और सामाजिक सुधार के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता का पता लगाएगा। ये फिल्म उनके जीवन के महत्वपूर्ण क्षणों को प्रदर्शित करेगी, जैसे कि महार सत्याग्रह, जहां उन्होंने दलितों के लिए सार्वजनिक जल संसाधनों तक पहुंच के लिए लड़ाई का नेतृत्व किया, और पूना पैक्ट, जिसने विधायी निकायों में दलितों के लिए आरक्षित सीटें सुनिश्चित की। इसके अलावा बायोपिक अंबेडकर के बौद्धिक योगदान पर प्रकाश डालेगी। यह उनके मौलिक कार्यों जैसे जाति का विनाश में तल्लीन होगा, जहां उन्होंने जाति व्यवस्था की जमकर आलोचना की और इसके पूर्ण उन्मूलन की वकालत की। ये फिल्म उनके शक्तिशाली भाषणों को कैप्चर करेगी, जटिल मुद्दों को स्पष्ट करने और लाखों लोगों को प्रेरित करने की उनकी क्षमता को उजागर करेगी। इन सबसे ऊपर बायोपिक डॉक्टर अंबेडकर की अदम्य भावना पर जोर देगी, जिन्होंने कभी भी विपरीत परिस्थितियों के आगे घुटने नहीं टेके और न्याय और समानता की अपनी अथक खोज को जारी रखा। यह एक समाज सुधारक, राजनीतिक नेता और दूरदर्शी के रूप में उनकी स्थायी विरासत का जश्न मनाएगा। ये फिल्म सामाजिक न्याय के लिए चल रहे संघर्ष की याद दिलाती है और दर्शकों को हर तरह के भेदभाव को चुनौती देने के लिए प्रेरित करती है।
अंत में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर एक बायोपिक एक ऐसे व्यक्ति के असाधारण जीवन को प्रकाश में लाएगी, जिसने खुद को वंचितों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया। एक अछूत से भारत के संविधान के मुख्य वास्तुकार बनने तक की उनकी यात्रा उनके अटूट दृढ़ संकल्प और अधिक न्यायपूर्ण समाज बनाने की उनकी प्रतिबद्धता का एक वसीयतनामा है। ऐसी फिल्म उनकी विरासत को एक शक्तिशाली श्रद्धांजलि के रूप में काम करेगी और पीढ़ियों को अधिक समावेशी और न्यायसंगत दुनिया के लिए प्रयास करने के लिए प्रेरित करेगी। ये था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से जुड़े कुछ रोचक बातें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।